Hi friends, welcome back. आज हम बात करेंगे ujjivan small finance bank का। इस स्टॉक को डिस्कस करने का दो रीजन है। एक तो इस स्टॉक को लेकर मेरे पास कुछ क्वेरी भी थी कि मनीष भाई ujjivan small finance bank लगातार नीचे आ रहा है, तो इस स्टॉक में इस समय हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। और दूसरा जो रीजन है आ, ये है कि मैंने एंजल वन के ऊपर आज एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने एंजल वन के टेक्निकल को समझाया था। तो इस पे, इस वीडियो पे एक कमेंट आया था, मैं उस कमेंट को बता दूं। ये है अरविंद जैन जी का कमेंट। आ, इन्होंने बोला कि बिज़नेस को ट्रैक करो, ये चार्ट से किसी का भला नहीं होगा। अरविंद जैन जी, डेफिनेटली बिज़नेस तो इम्पोर्टेंट है ही, लेकिन टेक्निकल को भी देखना बहुत ज़रूरी है। और मैं आपको इसी चीज़ को यहाँ पे बताऊंगा कि किस तरीके से हमें टेक्निकल को भी समझना चाहिए, कि टेक्निकल हमें बताता है कि स्टॉक और फर्दर कितना नीचे जा सकता है। ओके, इस चीज़ को बताने के लिए मैं आपको एक अपना पुराना वीडियो दिखाना चाहूँगा जो मैंने कुछ समय पहले अपलोड किया था। तकरीबन छः महीना पहले मैंने ujjivan small finance bank के ऊपर एक वीडियो अपलोड किया था। उस समय ये जो प्राइस था इसका फिफ्टी फोर रुपीज़ था। एक बार ध्यान से ये जो क्लिपिंग है मैं आपको सुनाना चाहूँगा। तो यहाँ पे एक चार्ट पैटर्न बन रहा है जिसको बोलते हैं एक्सेंडिंग ट्रायंगल फेल्ड पैटर्न। अब एक्सेंडिंग ट्रायंगल फेल्ड पैटर्न क्या होता है उस चीज़ को मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में समझा दूं। ये जो आप चार्ट देख रहे हैं ये है एक्सेंडिंग ट्रायंगल। इसमें क्या होता है कि जो प्राइस होता है वो हमेशा ऊपर जाकर रेजिस्टेंस लेता है और जो नीचे वाला सपोर्ट होता है वो हमेशा हायर बनता है, यानी हर बार सपोर्ट हायर बनता है। और एक बार जब प्राइस ब्रेकआउट दे देता है यानी ऊपर की तरफ निकल जाता है तो हम ये समझते हैं कि जो प्रीवियस अप ट्रेंड था वो कंटिन्यू रहेगा। लेकिन समटाइम क्या होता है, ये पैटर्न फेल हो जाता है, यानी प्राइस ऊपर जाने के बजाय नीचे आ जाता है। तो जब प्राइस नीचे आता है तो इसका मतलब ये है कि एक्सेंडिंग ट्रायंगल अब फेल हो गया और ये ये बताता है कि शॉर्टर टाइम फ्रेम में जो स्टॉक है वो बेयरिश हो गया है। समझते हैं, बार बार रेसिस्टेंस लिया है, मैं एक बार इसको मार्क कर दूँ, ये था हमारा रेसिस्टेंस। और उसके बाद अगर आप सपोर्ट को देखेंगे तो यहाँ पे ये था हमारा सपोर्ट, ठीक है। ये एक तरीके से एक्सेंडिंग ट्रायंगल है। अब यहाँ पे प्राइस क्या हुआ कि ऊपर जाने के बजाय, जैसे यहाँ से अगर ये ऊपर निकलता तो हम ये मानते हैं कि ये जो प्रीवियस अपट्रेंड था वो कंटिन्यू रहेगा, लेकिन ऊपर जाने के बजाय इस स्टॉक ने ब्रेक डाउन दे दिया। तो अब ये जो पैटर्न था ये फेल हो गया। तो अब इसका डाउन साइड में target कितना आना चाहिए, तो जो मिनिमम target होता है डाउन साइड का उसको हम कैसे निकालेंगे, तो जो ये जो सपोर्ट है इसको लेना है और इसको, इन दोनों को ये जो डेप्थ है इसको रखना है यहाँ पे। तो अगर आप देखोगे तो इस स्टॉक का जो target निकल के आ रहा है डाउन साइड में ये आ रहा है फोर्टी एट रुपीज़ के आसपास, और यहाँ पे एक अच्छा खासा सपोर्ट है। हालांकि छोटे छोटे सपोर्ट ऊपर भी है, यहाँ पे भी एक सपोर्ट है, लेकिन ये जो सपोर्ट है ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो अगर मुझे इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री लेनी होती तो मैं इस स्टॉक को यहाँ के लिए वेट करता। जरूरी नहीं है कि हम जाकर टॉप पे ही स्टॉक को बाई करें, कभी भी फ्रेश एंट्री जो होती है हमेशा नीचे होता है बॉटम। तो ये था आ, मेरा जो प्रीवियस वीडियो था उसका क्लिपिंग, जहाँ पे आ, मैंने क्लियरली इसकी जब एनालिसिस की थी तो चार्ट पैटर्न ने आ, जब यहाँ पे उस समय आ, जो इसका प्राइस था आ, कितना था, फिफ्टी फोर रुपीज़ था, और आज के डेट में ये फोर्टी टू रुपीज़ पर ट्रेड कर रहा है। तभी यहाँ पे चार्ट पैटर्न ने क्लियरली बताया था कि यहाँ से एक बड़ा डाउन ट्रेंड है।
तो यहाँ पे चार्ट पैटर्न को आ, समझना ज़रूरी है। अरविंद जी, मैं आपकी बात का बुरा नहीं मान रहा हूँ, लेकिन चार्ट पैटर्न अगर आप नहीं समझेंगे, सिर्फ बिजनेस को ही देखेंगे तो टॉप पे जाकर आप बाय कर लेंगे। अच्छी कंपनियां भी टॉप से नीचे आती हैं, तो हमें ऐसा नहीं करना है, चार्ट पैटर्न पे फोकस रखना है। अब वापस से आते हैं कि ujjivan small finance bank में अब फर्दर क्या हो सकता है। तो देखो, अगर हम गिरावट की बात करें तो यहाँ से ये जो स्टॉक है अब एक सपोर्ट के ऊपर आ चुका है और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मैं एक बार ये जो रेसिस्टेंस लाइन है इसको ऐसे ड्रॉ करता हूँ, तो ये जो स्टॉक है अब यहाँ पे डिसेंडिंग ट्रायंगल में आ चुका है। और डिसेंडिंग ट्रायंगल क्या है? डिसेंडिंग ट्रायंगल एक बेयरिश चार्ट पैटर्न है जो इस तरीके से बनता है, जो ये बताता है कि यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो हावी हो चुके हैं। तो अगेन जब तक इस स्टॉक इस ट्रायंगल के अंदर रहता है, जो डाउन ट्रेंड है वो कंटिन्यू रहेगा, और अगर ये ट्रायंगल से बाहर निकलता है, इस रेसिस्टेंस लाइन को ब्रेक करके बाहर निकलता है और यहाँ पे एक मजबूत कैंडल बनता है, निचले लेवल पे एक अच्छा बुलिश चार्ट पैटर्न बनता है, तो यहाँ से अप ट्रेंड की शुरुआत होगी। फिलहाल ये जो जगह है अभी भी यहाँ पे फ्रेश बाइंग का यहाँ पे टेक्निकल सजेस्ट नहीं कर रहा है। तो फ्रेश बाइंग के लिए ujjivan small finance bank में मैं अभी भी वेट करूंगा, टेक्निकल का कंफर्मेशन लूंगा। देखो, टेक्निकल अगर डाउन ट्रेंड बता रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि बिजनेस खराब है। आपको बिजनेस समझना है, बिजनेस अच्छा है, फिर भी आपको टेक्निकल का कंफर्मेशन लेना है। तो यहाँ पे अगर ये सपोर्ट टूटता है तो फिर अगेन यहाँ पे एक बड़ी गिरावट होगी। हालांकि अगर आप देखोगे तो स्टॉक वहीं पे आ चुका है जहाँ से इसने ब्रेकआउट दिया था। ये अपने जो इसका रेसिस्टेंस था वहाँ पे अब ये सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। तो अभी हमें ये जो स्टॉक है वेट एंड वॉच की स्थिति है, क्योंकि यहाँ पे सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है, यहाँ पे सेलर्स जो हैं वो ज़्यादा एग्रेसिव हैं। तो यहाँ पे फ्रेश बाइंग करने से पहले मैं वेट करूँगा एक अच्छा ग्रीन कैंडल बने, स्टॉक थोड़ा सा यहाँ पे बुलिशनेस दिखाए, तब मैं जाकर इस स्टॉक को बाय करूँगा। फिलहाल पर्सनली मैं इसे अभी बाय करने वाला नहीं हूँ, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर के अभी भी अच्छे अच्छे स्टॉक हैं जो काफ़ी नीचे पड़े हुए हैं। तो यहाँ पे इस स्टॉक में मेरा पर्सनल कोई भी इंटरेस्ट अभी नहीं है। हालांकि ये मेरा अपना ओपिनियन है और ये कोई रिकमेंडेशन भी नहीं है, डिसीजन आपको लेना है। और यहाँ पे मेरे वीडियो से तो आपको सिर्फ सीखना है कि किस तरीके से बॉटम को आइडेंटिफाई करके और नीचे खरीदना है। स्टॉक मार्केट को डिटेल में सीखना चाहते हैं, एक सितंबर से मेरा क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much.